हाय, मैं Subhansu Parida आप लोगों को welcome करता हूं हमारा चैनल Subhansu Parida में। आज मार्केट में क्या हुआ और कल का मार्केट में क्या होगा, जो कि मेरा प्राइम शिवामेंट है कि पोस्ट मार्केट एनालिसिस वीडियो में और एक एपिसोड लेके आ रहा हूँ, कल का मार्केट क्या होगा। जैसे कि मेरा जो एक रूल होता है कि कल का मार्केट को समझने के लिए आज का मार्केट को ब्रीफ में समझना ज़रूरी होता है, क्योंकि अगर आज का मार्केट अगर मैं पूरी तरफ से आपको समझ पाऊँगा, समझ दूंगा, तो आपको इजीली होगा कि कल का मार्केट को अंडरस्टैंडिंग के लिए, ठीक है। आज क्या हुआ मार्केट में? मार्केट में मैंने कल क्या बोला था, जब तक मार्केट पैंतीस हज़ार टू हंड्रेड तक क्रॉस नहीं करेगा, सस्टेन नहीं करेगा, तभी आप BANKIFTY में बाइंग साइड के लिए मत जाइए, मत जाइए, मत जाइए। मैं आपको दोबारा बोल बोल के कल थक गया था, ठीक है। और एक मैंने बात बोला था, अगर मान लीजिए कि मार्केट कल गैप डाउन ओपन होता है और ये वाला सपोर्ट से अगर मार्केट पुल बैक लेता है, तो अब यहाँ से आप लोग बाइंग साइड में जा सकते हैं, जो कि एग्जैक्टली उसी हुआ, वो ही हुआ। मार्केट 35,788 से जो मैंने हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ किया था, अगर आप मेरे वीडियो कल का वीडियो देख चुके होंगे तो आपको इजीली अंडरस्टैंडिंग आ चुका होगा मैंने मैं क्या बोल रहा हूँ, क्या हुआ आज मार्केट में, जो कि 35,078 से सपोर्ट लेके मार्केट इतना तक लग गया, कम से कम 35,400। बट मैंने ये बोला था कि अगर आप अगर सेफ ट्रेडर हैं तो कम से कम 34,400 के ऊपर अगर मार्केट सस्टेन करता तभी जाके आप बाइंग साइड जाइए, ठीक है। एग्जैक्टली हुआ 35,400 जब क्रॉस नहीं कर पाए, वहाँ से मार्केट लगभग गिरना शुरू हो गया, ठीक है। मैं ये भी बोला था अगर यहाँ से मार्केट गिरना शुरू हो जाएगा, जो कि हमारा सिनेरियो नंबर वन था, अगर market gap gap up open तो नहीं हुआ, बट यहाँ से गैप अप ओपन जैसे मान लीजिए ये वाला प्राइस रेंज से जब मार्केट गिरना शुरू हुआ, कोई भी बंदा रोक नहीं पाया, ठीक है। आज तो आज तो सब सबका वक्त लग गया कॉल ऑप्शन होल्डर वाले के लिए, ठीक है। मैं बोल बोल के थक गया था कि मार्केट में बाइंग के लिए मत जाए, क्योंकि मार्केट लुक्स वेरी वीक। कि मार्केट को समझने के लिए एक साइकोलॉजिकल, उसके साथ आपको टेक्निकल एनालिसिस चाहिए, ठीक है। सारा दुनिया आज मुझे बोल रहा था कि नहीं मार्केट में कॉल ऑप्शन, बट मैं एक ही आदमी था शायद, मुझे जितना है कि यूट्यूब से मैंने एक ही आदमी था कि मैंने बोल दिया था कि मार्केट में आप पुट साइड में जाइए, सेफर साइड में आप अच्छा खासा कमा पाएंगे, ठीक है। ये वाला कैंडल में मेरा एंट्री दे दिया था मेरे जो प्राइम सर्विस होल्डर के लिए 290 में 35,400 में दिया था, ऑल टारगेट अचीव्ड हो गया, उसके साथ 600 तक भी चला गया, ठीक है। छोड़ो, तो आज ये मार्केट हुआ, मार्केट यहाँ से टेस्ट लेके 35,700 एज यूजुअल, जो कि क्लासिक उसको कहते हैं टेक्निकल एनालिसिस के एक क्लासिक पैटर्न बोलते हैं कि सपोर्ट रेजिस्टेंस एक ट्रेडिशनल होता है। यहाँ से मार्केट सपोर्ट लेके मार्केट जितना तक जाना चाहिए उतना तक गया। वहाँ से मार्केट क्या हुआ, गिरना शुरू हुआ तो कोई भी बंदा उसको रोक नहीं पाया, क्योंकि क्या हुआ ना, देखिए सिंपल सा तरीका है, अगर मार्केट गिरेगा तो फटाफट गिरता है, जब बढ़ता है तो स्लोली स्लोली बढ़ता है, ठीक है। अभी एक मार्केट इंटरेस्टिंग पोजीशन में ये जो ट्रेंड लाइन आप दिख रहे हैं, अभी मैं ड्रॉ किया था जस्ट पाँच मिनट से पहले। अभी देखिए ये ट्रेंड लाइन को ब्रेकआउट करके ये वाला कैंडल उसको टच करके अभी है, मतलब अभी इंटरेस्टिंग पोजीशन में अभी, तो अभी भी मुझे जितना मुझे फील हो रहा है market looks like very weak till now, ठीक है। अभी मान लीजिए कि कल हम लोग सीनियर नंबर तो अगर मान लीजिए कि पहला हम लोग कोशिश करते हैं, मान लीजिए मार्केट कल गैप डाउन ओपन हुआ, ठीक है, मान लीजिए कि thirty four thousand eight hundred के आसपास market gap down open, but यहाँ से एक इंटरेस्टिंग है, अगर कल मार्केट गैप डाउन ओपन होता है तो आपको रुक के सेल सेल साइड में जाना है। कहने का मतलब है कि आपको इमीडिएटली यहाँ पर सेल नहीं करना है, ठीक है, आपको वहाँ पर वेट करना है। अगर मान लीजिए कि मार्केट गैप डाउन ओपन हो कि एक अच्छा वाला कैंडल में क्लोज हुआ डाउन साइड, उसके बाद और एक कैंडल अगर उसको लो को क्रॉस करके अगर मार्केट गिरना शुरू हो, हो जाता है तो आप इजीली यहाँ से सेलिंग साइड में जा सकते हैं और अच्छा खासा प्रॉफिट कमा पाएंगे। मुझे जितना है कि आपका स्टॉप लॉस कम से कम सत्तर से अस्सी पॉइंट रहेगा, ये फ्यूचर के मैं बोल ऑप्शन वहाँ से देख के आप ऑप्शन बाइंग करना है, ठीक है। सत्तर अस्सी पॉइंट आपका स्टॉप लॉस रहेगा, target minimum to minimum two hundred से थ्री हंड्रेड पॉइंट रहेगा। बट कंडीशन क्या है, अगर मान लीजिए मार्केट कल गैप डाउन ओपन होता है, एक अच्छा कैंडल वहाँ से कंप्लीट होना चाहिए नीचे के, उसके बाद वो जो कैंडल जब क्लोज होगा उसके नीचे और एक कैंडल रेड जब शुरू होगा उसी वाला कैंडल में आप एंट्री ले पाएंगे और प्रीवियस कैंडल में जो उसका हाई है वो आपका स्टॉप लॉस मान लेंगे, ठीक है। ये है आपका सिनेरियो नंबर वन में अगर मार्केट गैप डाउन ओपन हुआ, मान लीजिए यहाँ से मार्केट गैप डाउन ओपन हुआ बट वो पुल करने के लिए कोशिश किया जो कि एक अच्छा प्राइस एक्शन वहाँ से बना लेगा। अगर मान लीजिए मार्केट कल गैप डाउन ओपन होके वहाँ से मार्केट पुल अप लेने के लिए कोशिश करेगा, ये हमारे लिए अच्छा होगा, ये सेफ ट्रेडिंग होगा। बट यहाँ से हम लोग बाइंग के लिए नहीं जाएंगे, वेट करेंगे जब ये ट्रेंड लाइन को टच करेगा थर्टी फाइव थाउजेंड के आसपास जब मार्केट टच करेगा, अगर वहाँ से मार्केट पुल अप नहीं ले पा रहे तो आपको इमीडिएटली क्या करना होगा ना, सेकंड कैंडल में ये वाला रेजिस्टेंस को देख के ट्रेंड लाइन को देख के वहाँ से हमको सेलिंग साइड में जा सकते हैं, जिसमें हम लोगों को लगभग चार सौ से पाँच सौ पॉइंट प्रॉफिट हो पाएगा और हमारा स्टॉप लॉस जस्ट चालीस से पचास पॉइंट रहेगा, ठीक है। अगर मान लीजिए कल मार्केट गैप डाउन ओपन है कि अगर ये ये वाला ट्रेंड लाइन को भी क्रॉस कर लिया, बट अगर वो thirty five thousand seven eight को क्रॉस करके सस्टेन करता है तभी हम लोग सोच पाएंगे बाइंग साइड में जाने के लिए, वो भी फाइव मिनट्स का कैंडल वहाँ पर प्राइस एक्शन को दिखना जरूरी है, ठीक है। ठीक है, अगर यहाँ से ब्रेकआउट होकर ऊपर जाए के ट्रेंड लाइन को सपोर्ट करके फिर से दोबारा अगर thirty five thousand seven hundred eight, thirty five thousand seven eight ऊपर अगर मार्केट सस्टेन नहीं कर पा रहा है तो फिर दोबारा से मार्केट को गिरना, गिरने के लिए कोई नहीं रोक पाएगा, ठीक है। ये है आपका सीनर नंबर वन था और सीनर नंबर टू था। सीनर नंबर वन में अगर मार्केट गैप डाउन ओपन होता है कि एक अच्छा कैंडल क्लोज होने के बाद उसके लो से लो, लो होने के बाद और एक कैंडल अगर कैंडल ओपन होता है तो अभी आपको सेलिंग साइड में जा सकते हैं, जिसमें आपको one is to five, one is to ten में आप काम कर पाएंगे इजीली, क्योंकि हमारा सेवेंटी पॉइंट लगभग स्टॉप लॉस रहेगा, टारगेट मिनिमम टू मिनिमम 300 से 400 पॉइंट देखेंगे, ठीक है। अगर मान लीजिए गैप डाउन ओपन है कि वहाँ से टेस्ट भी लेते हैं मार्केट, ये ट्रेंड लाइन को अगर टेस्ट करके जाता है तो वहाँ से अगर गिरना भी शुरू होता है तो आप इजीली यहाँ से गिर सकते हैं। अगर मान लीजिए फिर दोबारा उसके ऊपर जाता है thirty five thousand seven eight, अगर उसके ऊपर अगर वो सस्टेन करता है तभी जाके हम लोग को सोचना पड़ेगा कि हम लोग बाइंग साइड में जाएंगे कि नहीं, तभी तक बाइंग के लिए मैं रिकमेंडेशन नहीं करूंगा, ठीक है। अभी मान लीजिए कल मार्केट गैप अप ओपन हुआ, मान लीजिए कि कल मार्केट गैप अप ओपन हुआ thirty five thousand seven eight के ऊपर, ठीक है। इमीडिएटली अगर ये मार्केट ऊपर चढ़ना शुरू हो जाएगा तो आप अच्छा खासा यहाँ से बुलिश देख पाएंगे मार्केट, अगर इमीडिएटली मार्केट पुल अप करने के लिए कोशिश करता है। बट आपको इमीडिएटली एक कैंडल में एंट्री नहीं करना है, एक कैंडल को क्लोज होने से कम से कम 35,300 अगर मार्केट सस्टेन करता है उसके ऊपर अगर जाता है मार्केट, आपको बाइंग साइड में जाना है, क्योंकि वहां से भी मार्केट गिरने का 99% चांस है, राइट। अगर मान लीजिए कि कल गैप अप ओपन होकर 200 मूविंग एवरेज को रेजिस्टेंस लेके उसके बाद और एक जो सपोर्ट है उसका 35,078 वो सपोर्ट को अगर ब्रेक कर लेता आप इजीली यहाँ से सेलिंग साइड में भी जा सकते हैं। सिर्फ सिर्फ एंड सिर्फ एक ही कंडीशन में आपको बाइंग दिखता है, अगर 35,300 के ऊपर अगर मार्केट सस्टेन करता है तभी जाके आप बाइंग साइड में जा सकते हैं, otherwise you go and I prefer for selling side, right. अब तक भी मार्केट, अभी भी मैं बोलता हूँ मार्केट बेरिश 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 में, अभी मार्केट और भी करेक्शन लेना, कम से कम तो thirty four thousand, thirty four thousand one hundred तक तो करेक्शन लेना चाहिए बैंक निफ्टी। उसके बाद जब शुरू होगा कि हम लोग बुल रन के लिए कोशिश देख पाएंगे वहां से, ठीक है। तो ये बैंक निफ्टी का कैंडल था, उसी हिसाब से आपको at the money script choose कर आपको ऑप्शन में बाइंग और सेलिंग जो भी करना है आपको करना है, ठीक है। अभी थोड़ा सा हम लोग फाइव मिनट्स के कैंडल में जाते हैं। अभी देखिए फाइव हंड्रेड फाइव मिनट्स में कैंडल में भी देखिए मार्केट एक नेगेटिव में क्लोज हुआ, राइट। अगर मान लीजिए मार्केट कल गैप अप ओपन होता है, कितना गैप अप ओपन होगा यहाँ से तो 300 पॉइंट तो गैप अप नहीं ओपन होगा, पर 200 पकड़ कर चले। अगर 50 मूविंग एवरेज के ऊपर अगर मार्केट गैप अप ओपन होता है, अगर इमीडिएटली इसको क्रॉस कर लेता है तो ठीक है, उसके ऊपर हम लोग थोड़ा सा उस टाइम प्राइस एक्शन देख के और 15 मिनट्स को टाइम फ्रेम को जोन को देख के हम लोग बाइंग में जा सकते हैं। अगर इमीडिएटली क्रॉस नहीं कर पाए यहाँ से गिरना शुरू हो जाता है तो ये मैसिव फॉल हो जाएगा। तो कहने का मतलब एक प्रॉपर जो प्राइस एक्शन जो बोलते हैं, प्रॉपर प्राइस एक्शन अभी कल के लिए मार्केट प्रॉपर एक प्राइस एक्शन है सेलिंग साइड, और जो सेलिंग साइड जब भी होता है मार्केट में ऑप्शन बायर बहुत प्रॉफिट कमाते हैं। तो इसके एक रीजन एक सॉल्यूशन में मैं आपको बताता हूँ, मार्केट गैप अप ओपन अगर होता है इमीडिएटली अगर पुल अप नहीं कर पाता आप इमीडिएटली सेलिंग साइड में जा सकते हैं और अच्छा खासा प्रॉफिट कमा पाएंगे, ठीक है। और मान लीजिए कल मार्केट यहाँ से गैप डाउन ओपन हुआ तब आपको वहाँ पर दिखना होगा, वेट एंड वॉच करना होगा, क्योंकि मार्केट यहाँ से ऊपर जाए कि इतने तक 34,100 को टेस्ट कर सकते हैं, क्योंकि थोड़ा सा तो पुल बैक ले लेगा ना। अगर वहाँ से पुल बैक लेके फिर से गिरना शुरू हो जाता है तो आप इजीली यहाँ से सेलिंग्स कर सकते हैं, ठीक है। तो मोटा मोटी हम लोग कह पाएंगे कि कल भी मार्केट एक अच्छा सा ट्रेंडी मार्केट रहेगा और अच्छा खासा प्रॉफिट कमा के वो देगा, ठीक है। But don't go for call option. अगर कॉल ऑप्शन जाना होगा तो प्रॉपर प्राइस एक्शन फाइव मिनट्स और पंद्रह मिनट्स को टाइम फ्रेम को मिला के आपको कॉल ऑप्शन में जाना है, ठीक है। ये था आज के लिए BANKIFTY था। अभी थोड़ा सा हम लोग निफ्टी देखते हैं। निफ्टी देखिए, निफ्टी भी एक इंटरेस्टिंग पोजीशन में अभी एंड हुआ है। निफ्टी यहाँ से देखिए जब सुबह शुरू हुआ अच्छा खासा तो लगभग बात है कि फिफ्टी मूविंग एवरेज के ऊपर था, वहाँ से तो बढ़ना ही था, वहाँ से मार्केट बढ़ा और ये वाला जो उसका जो रेजिस्टेंस जो ट्रेंड लाइन उसको टच करके मार्केट गिरना शुरू हुआ, ठीक है। मार्केट लगभग जब बारह पैंचालीस लगभग एक बज गया तो उसके बाद जब सेकेंड सेशन में मार्केट लगभग गिर गया, ठीक है। कम से कम सौ से डेढ़ सौ पॉइंट ऑप्शन बायर लोगों को मिल गया यहाँ से, जो भी पुट ऑप्शन में, जो कि मैंने ऑलरेडी दे दिया था मेरे मेरे प्राइम चैनल में fifteen thousand nine fifty put दिया था, वन ट्वेंटी से लगभग टू हंड्रेड तक गया मार्केट, ठीक है। अभी मान लीजिए कि मार्केट कल गैप अप ओपन होता है, इधर किधर भी गैप अप ओपन होता है, ये वाला कैंडल में अगर गैप अप ओपन होता है फिफ्टीन थाउजेंड सेवन सिक्सटी, उसको अगर ऊपर अगर इमीडिएटली वो ऊपर चला जाता है तो कम से कम हम लोग इतने तक देख पाएंगे, फिफ्टीन थाउजेंड एट ट्वेंटी तक हम लोग देख पाएंगे, पुल बैक हो जाएगा मार्केट। बट वहाँ पर वो कैंडल में आपको एंट्री लेना नहीं है, ठीक है, क्योंकि किस टाइम पर मार्केट गिर जाएगा आपको पता नहीं होगा, ठीक है। ये है आपका सीनियर नंबर वन। अगर गैप अप ओपन हो के मार्केट यहाँ से गिरना शुरू हो जाता है तो आप इजीली यहाँ से सेलिंग साइड में जा सकते हैं, बट एक कैंडल क्लोज होने के बाद उसके तुरंत अगर लोग ब्रेक करके मार्केट शुरू होता है तो आप वही वाला कैंडल में आप एंट्री ले सकते हैं, ठीक है। ये है आपका मार्केट अगर गैप अप ओपन होता है उसी कंडीशन में, ठीक है। गैप अप ओपन होके जब तक मार्केट fifteen thousand eight five five के ऊपर क्रॉस नहीं करता है तब तक मार्केट में आपको बाइंग साइड में जाने में रिस्क होगा, ठीक है। याद रखिए, बार बार मैं बोलता हूँ फिफ्टीन थाउजेंड एट फाइव फाइव के ऊपर जब निफ्टी फ्यूचर क्रॉस करेगा कि सस्टेन करेगा तभी आप बाइंग साइड में जा सकते हैं, otherwise don't go for buying side, ठीक है। अगर मान लीजिए कल gap, market gap down open होता है, जो कि मैंने बोला यहाँ तक कम से कम मार्केट पुल बैक ले सकता है फिफ्टीन थाउजेंड एट ट्वेंटी, बट वहाँ से मार्केट जब गिरना शुरू हो जाएगा लगभग अच्छा खासा यहाँ से प्रॉफिट दे पाएगा, ठीक है। अगर मान लीजिए कल गैप अप ओपन होता है, जो कि सबसे अच्छा होगा, अगर कल मार्केट गैप अप ओपन हो जाता है इधर किधर की इसके ऊपर भी मान लीजिए अगर ओपन होता है फिफ्टीन थाउजेंड एट ट्वेंटी, इमीडिएटली अगर मार्केट जाने के लिए भी कोशिश करेगा, पुल बैक करेगा, यहाँ बड़ा बड़ा उसका जो रेजिस्टेंस है पंद्रह हज़ार एट फाइव फाइव, वहाँ से टेस्ट लेके मार्केट जब गिरना शुरू हो जाएगा तो हाँ यहाँ पर अच्छा खासा प्रॉफिट आप कमा पाएंगे, जो कि लगभग वहाँ से सौ से डेढ़ सौ पॉइंट निफ्टी गिर पाए गिर जाएगा। अगर मार्केट फिफ्टीन थाउजेंड एट फाइव फाइव के ऊपर अगर सस्टेन करता है तभी आपको बाइंग, जो भी हो मार्केट कल गैप अप ओपन हो गैप डाउन ओपन हो, फिफ्टीन थाउजेंड एट फाइव फाइव के ऊपर अगर मार्केट सस्टेन करते हैं तभी जाके आप बाइंग साइड में जा सकते हो, अदरवाइज नो, ठीक है। ये था निफ्टी का फिफ्टीन मिनट, तो फिफ्टीन मिनट अभी थोड़ा सा फाइव मिनट्स कैंडल देखिए, फाइव मिनट्स की कैंडल भी अभी जो क्लोज हुआ है पॉजिटिव साइड में क्लोज हुआ। ऊपर देखिए कितना सारा मूविंग। अगर मान लीजिए कल मार्केट इधर भी गैप अप ओपन होता है, ठीक है, तो मार्केट अगर तुरंत अगर मार्केट क्रॉस करने के लिए पुल करने के लिए कोशिश करेगा बट जाएगा नहीं, क्योंकि 15 मिनट्स में बड़ा उसका रेजिस्टेंस है, ठीक है। अगर 15,855 क्रॉस करता है तभी जाएगा वो बाइंग साइड में जाना है। अगर मान लीजिए कल गैप अप ओपन हो के थोड़ा सा पुल बैक लेके वहाँ से अगर गिरना शुरू हो जाता है तो मार्केट लगभग बहुत सारा गिर जाएगा, जो कि आपको अच्छा प्राइस एक्शन हिसाब से आप सौ से डेढ़ सौ पॉइंट आप लोग कमा पाएंगे, वो भी ऑप्शन बाइंग में, ठीक है। बट आपको इमीडिएटली नहीं करना है, थोड़ा सा उसको अगर गैप अप ओपन होता है पुल बैक होने के लिए दीजिए। अगर यहाँ से मार्केट गिरना शुरू हो जाता है तो आप ब्लाइंडली एक कैंडल के बाद और 15 मिनट्स को टाइम फ्रेम के देख के आपको वहाँ पर सेलिंग साइड में जा सकते हैं और पुट ऑप्शन आप बाय कर पाएंगे, ठीक है। अगर मान लीजिए कल गैप डाउन ओपन होता है, इधर किधर भी गैप डाउन, तो वहां से आपको रुक के ट्रेड करना है। लगभग यहाँ से मार्केट पुल बैक हो सकता है 15,800 तक, क्योंकि एक थ्योरी है अगर मार्केट गैप डाउन ओपन हुआ तुरंत गिरेगा नहीं, अगर तुरंत भी गिरता है तो आपको वहां पर प्राइस एक्शन देके पुट साइड में जाना होगा, वो भी एक दो कैंडल होने के बाद। अगर मान लीजिए कल गैप डाउन ओपन होता है तो मार्केट कम से कम टेस्ट करने के लिए 15,800 तक जाएगा। अगर वहां से सस्टेन नहीं कर पा रहा है जो कि 15,855 है, तो तुरंत वहां पर मार्केट को देख के कंडीशन देख के आप लोग सेलिंग साइड और पुट साइड बाइंग कर सकते हैं, ठीक है। मोटा मोटी भावे हम लोग कह पाएंगे बोथ साइड बैंक निफ्टी और निफ्टी अभी भी रिटेस्ट ले सकते हैं, अच्छा खासा कल प्रॉफिट कमा के दे सकते हैं, कल एक मार्केट में ट्रेंडी हो सकता है जो कि मैसिव प्रॉफिट होने वाला है वो पुट साइड और सेलिंग साइड में, राइट। तो आज के लिए इतना ही था। अगर मेरे चैनल पे फर्स्ट बार वॉच कर रहे हैं तो इसको शेयर कीजिए, सब्सक्राइब करिए, क्योंकि ये चैनल बिगिनर लोगों के लिए है और आपको यहाँ पर प्रॉपर एजुकेशन मिलेगा, ठीक है। नीचे मेरा Telegram लिंक है, वहाँ पर मैं फ्री में दिन में एक ही कॉल देता हूँ और 100% एक्यूरेसी के साथ देता हूँ। आज भी मैंने दिया था, अभी मैं आपके सामने थोड़ा सा प्रूफ दे देता हूँ कौन सा कॉल दिया था, राइट। अभी देखिए मैंने आप दिया था, कॉल दिया था 35,400 पुट ऑप्शन दिया था, 290 और 295 में दिया था, टारगेट 340, 384 और टाइम भी देख लीजिए 11:30 में दिया था मैंने, और आराम से वो तो, तो टारगेट छोड़िए वो तो 600 तक मेड हाई हो चुका था, ठीक है। अगर वहाँ पर लिंक है वो ज्वाइन भी कर सकते हैं। और मेरे अगर प्राइम चैनल में ज्वाइन करने के लिए चाहते हैं, मेरे व्हाट्सअप नंबर है, वहाँ पर मुझे कॉन्टैक्ट कीजिए, वहाँ पर आपको प्राइम सर्विस डिटेल रीच हो जाएगा। और आज मैंने मेरा प्राइम सर्विस में मैंने दिया था, मैंने एक निफ्टी का पुट ऑप्शन दिया था, देख लीजिए बैंक निफ्टी 15,900 पुट ऑप्शन दिया था 120 में, और लगभग वो 190 हाई लगा चुका है, ठीक है। और मेरे प्राइम चैनल से ज्वाइन करने से पहले मेरा एक कंडीशन है, आपको 2-3 महीने होना चाहिए मार्केट में, उसके बाद मैं मेरा प्राइम चैनल में एंट्री लेता हूँ। नीचे मेरा पर्सनल Instagram, ट्विटर वगैरह जो भी लिंक है मुझे फॉलो कीजिए, वहाँ मुझे डीएम कीजिए, मैं कोशिश करूँगा उसका रिप्लाई देने के लिए। आज के लिए इतना ही था, फिर दोबारा हम लोग कल मिलेंगे। Thanks for watching that.